आज हम डिसकस कर लेंगे कि उजी सी गाइडलाइन 2.0 क्यों नहीं आए देखिए बहुत सारा जो नियूस होता है मैं नियूस कह रहा हूँ इन्फॉर्मेशन नहीं बहुत सारा जो नियूस होता है वो नियूस पेपर में आते हैं और अगर आप चार-पांच नियूस पेपर ले लिजेगा तो देखिएगा उसमें बहुत सारा डिफरेंसेस है तो इसके चलते मैं आप लोग को जो स्टूडेंस लोग हैं बहुत ही टेंशन में हैं पता है मुझे कि आप लोग सोच रहें कि UGC गाइडलाइन 2.0 अगर आ गया तो ये वेस्ट पेंगॉल का जो गाइडलाइन से यानि के 80-20 रेशियो वाला ये चेंज हो जाएगा के नहीं इसका आंसर मैंने पहली भी दे चुका है कि ये दे चुका हूँ मैं इसलिए बेल बोल रहा हूं कि जो पिर्वीज वीडियोस था मेरा सभी में मैं कहे चुका हूं कि ये वाला अमेंड्मेंड जो है ये कुछ भी हो नहीं सकता क्योंकि ये सिर्फ UGC के गाइडलाइन्स तो ये West Bengal government को भी पूरा जैसे के बाकी सारा state government अब बहुत ही देख चुके हैं जैसे ओडिसा और आप देखिए महाराष्टर यहाँ पे तो exam cancel कर दिया गया है वैसे ही physical exam जो cancel हो गया है तो वैसे ही जो बाकी का exam method है वैसे student लोगों को result दिया जा रहा है वैसे ही UGC का guideline ने वाला जो version 2.0 वहाँ भी जाए तो कोई फरक नहीं परेगा 80-20 ratio में West Bengal के लिए अभी देखिए यह मैं बताना चाहूंगा कि बहुत सारा यानि कि जो news पर पता मैंने पहले भी दिखा था Times of India में यह आया था UGC guidelines for university exam as revised calendar awaited verse it is differ in opinion on final exam बट यह वाला आप देखिए अभी Times now पे जो आ गया है यहाँ पे देखिए आप यह 1st July को बोले थे पहले कि आ जाएगा ठीक है यानि कि और एक report इन लोगों नहीं दिखाया था कि कि 2nd July UP जो government है वो अब अपना exam pattern discuss करेंगे होगा के नहीं इसके बारे में लेकिन अगर सच माने तो हम लोग देखिए वाला कोई भी बाकी जो 2.0 वाला यानि guidelines उसके चलते देखिए बहुत सारे universities जो है वो सारे universities अपना अपना खुद का जो state का rule है वो ही follow कर रहे है और देखिए यहां पे भी इसका मैंने link भी डाल दिया यह जैसे मैंने दिखा यह times now का है ठीक है तो इसका link भी मैंने दिया हुआ है और बाकी जो पहले चपा था newspapers में उसका भी link दिया हुआ है तो इसक के चलती यह क्या कह रहे है यहां पर as suggested by various media reports the commission is likely to release the guidelines by July 1st 2020 यही बाला चपा था newspaper में और उसका बहुत सारा internet copy viral भी हुआ था but it has not been officially confirmed by UGC यट तो अभी आपको पता चल गया कि यह officially कुछ confirmation नहीं मिलता है और लोगों को मनगरन कुछ भी link दिये थे अगर confirmation मिलता तो UGC का जो official Twitter account है वहां पर जरूर होता जो मैंने पहले आप लोगों को दिखा दिया है तो इसके चलते मैं एक ही बात कहना चाहूंगा जो students लोग अभी भी panic कर रहे है कि notice आएगा तो UG 20-20 ratio में exam होने वाला है वैसे ही exam होगा यानि कि no physical contact और internal home-based assessment है वही आपका चलेगा तो अभी इसके चलते मैं आप लोगों को request करूँगा कि प्लीज कोई भी news देखने से पहले उसको information मत समझे अपना दिमाग लगाई है जैसे के और बहुत सारा news चापा हुआ है कि मार जोगा semesters intermediate students के लिए तो प्लीज वेट कर लिजिए यह सब यानि कि यह जो बात है यह next impossible है तो प्लीज आप लोग अपना जो mental peace से बरकार रखिया ऐसा कुछ होने वाला नहीं है